हेलो बच्चों, कैसे? उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे। तो आज की क्लास में हम लोग ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे और ये आपके बार बार पेपर में पूछे जा रहे हैं क्योंकि अब सिलेबस चेंज हो चुका है और चेंज सिलेबस में इस तरह के सवाल ही पेपर में आ रहे हैं। तो ध्यान से समझिएगा और जिसके आंसर आते हैं कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा। मैं इसको एक ऐसे अच्छे तरीके से समझाऊंगा जो आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर लेना। क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, एक पेट्रोल टैंक का दो बटे पाँच भाग तीस मिनट में भरा जाता है तो पूरा टैंक भरने के लिए कितना समय लगेगा? यहाँ पे उसने बताया कि दो बटा पाँच भाग जो है इसको लगते हैं तीस मिनट, ठीक है। तो उसको आप ऐसे भी समझ सकते हो आसान तरीके से कि दो बटे पाँच है तो उसका मतलब मान लीजिए एक आपका ये टैंक है और ये टैंक टोटल आपका पांच भागों में बटा हुआ है। बहुत आसान तरीका है ये, हर बच्चे को समझ में आएगा। इस पांच भागों में बटा हुआ है और पांच, इस पांच भाग में से जो ये दो भाग हैं, इन दो भाग को भरने में लगता है टोटल तीस मिनट। तो अगर दो भाग को भरने में तीस मिनट लगेगा तो बच्चे एक भाग को भरने में कितना लगेगा, पंद्रह मिनट। और ऐसे ही ये जो पूरा टैंक है ये पांच भागों में बटा हुआ है। तो अगर आपको बताना कि टोटल टैंक भरने में कितना टाइम लगेगा तो एक भाग भरने में पंद्रह मिनट लगा, तो टोटल टैंक भरने में कितना लगेगा, पंद्रह गुणा पांच मिनट। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा पंद्रह पंजे पिछहत्तर। इस टैंक को भरने में टोटल सेवेंटी फाइव मिनट लगेगा। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर। क्लियर बच्चे? क्योंकि जब कोई चीज बटे में लिखी होती है, जैसे दो बटे पांच है तो नीचे वाला जो होता है टोटल कुल भाग होता है और ऊपर वाला उसका कितना भाग है वो हमें दिया होता है। अब क्वेश्चन नंबर टू देखिए, दो संख्याएं हैं और वो दोनों संख्याएं तीन और चार के अनुपात में हैं, इनका लासा चौरासी है, तो इनमें से बड़ी संख्या कौन सी होगी आपको ये बताना। तो जब भी आपको संख्याएं का अनुपात दिया जाए, जैसे यहाँ पर है दो संख्याएं ए और बी मान लीजिए और इनका अनुपात है तीन अनुपात चार और साथ ही इनका एलसीएम आपको दिया गया है, एलसीएम है इनका 84। तो पूछ रहा है इनमें से बड़ी संख्या कौन सी होगी। तो मैं आपको सारी चीजें बताऊंगा, बड़ी संख्या कैसे निकालेंगे, छोटी संख्या, और अगर इनका मासा पूछता वो कैसे निकालते। हम क्या करेंगे बच्चे, अगर आपकी संख्या ए और बी है तो आप मान लेना कि ए जो संख्या है वो मान लो आपकी तीन एक्स है और बी वाली जो संख्या है वो आपकी चार एक्स है। तो ऐसी कंडीशन में इनका जो एलसीएम होता है, देखो तीन और चार एक्स का एलसीएम जब अनुपात में दिया जाएगा तो इनका जो ये एलसीएम होगा वो हमेशा इनके गुणनफल के बराबर होगा, तीन चौक बारह और एक्स के बराबर। ध्यान रखना, गुणा करेंगे तो एक्स की एक्स से गुणा मत कर देना, क्योंकि जब हम इनका एलसीएम निकालते हैं तो एलसीएम में क्या होता है, दो दोनों में होता है गुणनखंड, उसको एक बार लिखते हैं और बाकी संख्याओं की गुणा, तो चार तिया बारह एक्स इनका एलसीएम हो जाएगा। अब हमें एलसीएम दे रखा था चौरासी, तो इसका मतलब बारह एक्स जो है ये चौरासी के बराबर होगा और x बराबर हो जाएगा हमारा एट्टी फोर अपॉन ट्वेल्व। यहाँ से बारह सत्ते चौरासी, x का मान आ गया सात। हमसे पूछी थी बड़ी संख्या कौन सी होगी, तो बड़ी संख्या जिसका बच्चे रेशियो बड़ा होगा वही संख्या बड़ी होगी, तो बड़ी संख्या आपका b हो जाएगा चार गुणा सात, सात चौक अट्ठाईस, तो बच्चे बड़ी संख्या हमारी अट्ठाईस हो जाएगी। ऑप्शन नंबर आपका सी जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर? साथ ही बच्चे अगर वो आपसे पूछता छोटी संख्या तो दूसरी संख्या छोटी होगी तीन एक्स, तो ऐसी कंडीशन में हम दूसरी संख्या भी निकाल सकते थे, तीन गुणा सात करके इक्कीस, तो दूसरी संख्या हमारी इक्कीस हो जाएगी। अगर हमसे पूछता कि इसका मासा क्या होगा, मासा बताओ, तो मासा बच्चे यहाँ पर देखो जो x का मान आया है, जो x का मान आया, जो x इनके साथ में है, ये मासा ही होता। अगर मासा पूछता कि एचसीएफ क्या होगा तो एचसीएफ हमारा सात हो जाएगा। क्लियर बच्चे? कभी भी आपको दो संख्याओं का अनुपात दिया जाए तो उन दोनों संख्याओं को मान लेना कि एक संख्या तीन एक्स है, दूसरी चार एक्स है, तो इनका जो एलसीएम होगा तीन चौक, यानी कि इनकी गुणा तीन चौक बारह एक्स इनका एलसीएम होगा, और ये एलसीएम के बराबर रख के हम एलसीएम का मान निकाल लेंगे, एक्स का मान, और जब एक्स का मान आ जाएगा तो हमारी संख्या भी निकल जाएंगी। क्लियर? अगला प्रश्न देखिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। इस सवाल में हमसे कहा गया है कि छह की घात उनतीस, छह की घात उनतीस रेशियो तीन की घात उनतीस का मान क्या होगा। तो बच्चे ये रेशियो में है तो मैं इसको लिख सकता हूँ छह की घात उनतीस डिवाइड बाय थ्री की घात उनतीस। अब इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, ये जो छः है इस छः के मैं गुणनखंड कर सकता हूँ, इसको लिख सकता हूँ तीन गुणा दो की घात उनतीस और बटे में तीन की घात उनतीस। और बच्चे आपको पता है कि जब किसी संख्या, अगर हमारा a इंटू बी है और इसकी घात अगर m है तो ये घात ब्रैकेट खुलता है तो दोनों पर अलग अलग लग जाती है। तो इसी तरीके से यहाँ पर भी ये घात दोनों पर अलग अलग हो जाएगी, तीन की घात उनतीस गुणा दो की घात उनतीस डिवाइड बाय तीन की घात उनतीस, इससे ये पूरा पूरा कैंसिल, तो उत्तर आएगा दो की घात उनतीस। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर। क्लियर बच्चों? अगला सवाल देखिएगा। अगले सवाल में क्या पूछा है इसने कि 50 विद्यार्थियों की एक कक्षा में 40% लड़कियां हैं, तो कक्षा में कितने लड़के होंगे हमें ये बताना है। तो टोटल जो हमारे पास स्टूडेंट है, टोटल जो हमारे पास विद्यार्थी है वो 50 हैं। गर्ल्स का परसेंटेज क्या है, गर्ल्स हैं यहाँ पर कितनी, 40%। लेकिन बच्चे आपसे पूछा है कक्षा में कितने लड़के होंगे, तो टोटल प्रतिशत तो 100 होता है, तो अगर गर्ल्स 40% है तो ऐसी कंडीशन में जो बॉयज़ का प्रतिशत होगा वो क्लास में 100 माइनस चालीस यानी कि 60% जो है वो आपके बॉय हो जाएंगे। अब number of boys equal to total student क्या है, 50 का कितना, 60% हम लोग निकाल लेंगे। और प्रतिशत कैसे निकालते हैं, 50 इंटू साठ डिवाइड बाय सौ, जीरो से जीरो कैंसिल, छः पंजे तीस, तो उस कक्षा में 30 लड़के हैं। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर। ऐसे भी आप कर सकते हो या फिर आप ऐसे भी कर सकते हो कि यहाँ पे टोटल स्टूडेंट 50 हैं और गर्ल्स का परसेंटेज है 40, तो आप पहले गर्ल्स की भी संख्या निकाल सकते हैं। गर्ल्स is equal to कितनी हो जाएगी, 50 का 40%, 50 का 40% यानी कि 50 गुणा चालीस बटे में सौ, जीरो से दोनों जीरो, पाँच चौक बीस। तो यहाँ पे गर्ल्स कितनी हो गई 20, लेकिन हमसे क्या पूछा, हमसे तो पूछा है बॉयज कितने हैं। तो ये जो स्टूडेंट है इस स्टूडेंट के अंदर गर्ल्स प्लस बॉय, लड़के प्लस लड़कियां दोनों हैं, तो टोटल स्टूडेंट में से अगर मैं लड़कियों की संख्या को माइनस करता हूं तब भी मेरे पास बॉयज आ जाएंगे 30, जो कि पहले भी आए थे। तो दोनों में से आपको जो मेथड सही लगे उस मेथड से आप इस क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हो। अगला क्वेश्चन देखिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। प्रश्न में बोला गया है कि सात क्रमिक।
सात क्रमिक संख्याओं का औसत बीस है तो इनमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी? देखो क्रमिक संख्या का मतलब क्या होता है, लगातार संख्या है। जैसे मान लो लगातार का मतलब हुआ एक संख्या अगर पांच है तो पांच के अगली छह होगी, छह के अगली सात, सात के अगली आठ, इस तरीके से। अब यहाँ पे उसने कहा जाए सात क्रमिक संख्याओं का औसत बीस है तो इनमें सबसे बड़ी संख्या क्या होगी? अगर बच्चे हमें कभी भी संख्याओं का औसत दिया जाता है तो वो हमेशा मध्य बीच की संख्या होती है। अगर मैं यहाँ पे सात संख्याओं की बात करूं, मान लीजिए आपकी सात संख्या A B C D E F G, तो ये आपकी टोटल सात संख्या हो गई। सात संख्या में बीच की संख्या, देखो ये तीन इधर हटा दो, ये तीन, तो ये क्या भी आपकी बीच की संख्या है। और इसने कहा सात क्रमिक सात लगातार संख्याओं का औसत है बीस, तो यानी कि बीच वाली संख्या आपकी क्या हो जाएगी, बीस हो जाएगी। इसने पूछा है कि सबसे बड़ी संख्या बताओ, तो और ये संख्या है क्रमिक यानी कि लगातार, तो अगली हो गई इक्कीस, फिर हो गई बाईस और फिर हो गई तेईस, तो सातवीं संख्या क्या आपकी तेईस होगी, सबसे बड़ी संख्या आपका तेईस, ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर। कभी भी आपको संख्याओं का औसत दिया जाए तो ध्यान रखना वो औसत हमेशा उनके बीच वाली संख्या होती है, ठीक है। और अगर संख्याओं का योगफल दिया जाए तो उन संख्याओं को इन्हीं से हम डिवाइड कर देते हैं, तो उस कंडीशन में भी आपके बीच की संख्या आ जाती है। अगला सवाल देखिए, तीन चौराहों की ट्रैफिक लाइटें क्रमशः एक मिनट पिछहत्तर सेकंड और नब्बे सेकंड के बाद बदलती हैं। यदि वो एक साथ सात बजकर पचास मिनट पर शुरू हुई थी तो फिर वो दोबारा कितने बजे एक साथ रंग बदलेंगी? तो पहली लाइट को लगता है एक मिनट। सबको हम ऐसा करते हैं ना, सेकंड में बदल लेते हैं, क्योंकि ये भी बाकी के सेकंड में दिए हुए हैं और ये भी। तो पहली लगती थी एक मिनट, तो एक मिनट में होती है साठ सेकंड, दूसरी ने नब्बे सेकंड में और तीसरी दूसरी ने आपकी पिछहत्तर सेकंड और तीसरी ने नब्बे सेकंड में, तो पिछहत्तर और नब्बे। ऐसे में जो वो एक साथ बदलेंगी वो उनके एलसीएम के बराबर होगा जितना टाइम उनको लगेगा। यहाँ से हम इनका एलसीएम निकाल सकते हैं बच्चे, पंद्रह चौके साठ, पंद्रह पंजे पिछहत्तर, पंद्रह छिक्के आपका नब्बे हो जाएगा, और दो दूनी चार, पाँच, दो तिया छः आपका, दो से दो ही कम दो, पाँच और तीन, और यहाँ से बच्चे फिर तीन से एक, पाँच एक और फिर हमारा पाँच से। हम इसको हल करेंगे, पंद्रह दूनी तीस दूनी साठ, साठ तिया एक सौ बीस और एक सौ बीस पंजे छः सौ, तो टोटल आएगा छः सौ सेकंड। तो बच्चे वो छः सौ सेकंड के बाद जो है अपने टाइम को बदलेंगी। छः सौ सेकंड का मतलब क्या हुआ आपका बच्चा, नहीं पंद्रह दूनी तीस दूनी साठ या एक सौ अस्सी पंजे नौ सौ, तो बच्चे नौ सौ सेकंड के बाद ये टाइम बदलेंगी, नौ सौ सेकंड। तो नौ सौ सेकंड को हम मिनट में बदल लेंगे कैसे, ये हमारा नौ सौ सेकंड है, एक सेकंड में होती है, एक मिनट में होती है साठ, तो साठ से इसको भाग करेंगे, साठ ही कम साठ, जीरो, नौ में छः गया तीन, फिर जीरो, साठ पंजे तीन सौ। तो बच्चे पंद्रह मिनट के बाद जो है अपना टाइम बदलेगी, पंद्रह मिनट यानी कि सात बजकर पचास मिनट पर ये शुरू हुई थी और पंद्रह मिनट का समय इनको और लगेगा। तो सात बजकर पंद्रह मिनट के बाद कितना टाइम होगा यहाँ पर, आपका पाँच हो जाएगा और पाँच और एक छः और सात और पैंसठ मिनट मतलब एक घंटा पाँच मिनट, यानी कि ये जो है आपकी आठ बजकर पाँच मिनट पर फिर से एक साथ बजेंगी। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर। तो कमेंट बॉक्स में बताओ बच्चों आपको आज के सवाल कैसे लगे, क्या तुम्हें अच्छे समझ में आएगी नहीं आई, ये भी मुझे बात बता देना। और आपको जो मैंने सवाल का मेथड समझाया वो मेथड आपको कैसा लगा। देखो बच्चों अगर आप यहाँ तक आ गए तो इसका मतलब आप तैयारी जो है बहुत मेहनत से कर रहे हैं, आपके अंदर सीखने का जज्बा और सिखाने के लिए मैं बैठा हूँ। डाउट कोई भी है कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, बस वीडियो को लाइक चैनल सब्सक्राइब कर लेना, इतना सपोर्ट चाहिए वो आप कर ही दोगे मुझे उम्मीद है। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद जय भारत, मिलते हैं अगली क्लास में।